उपेक्षित महसूस कर रहे हैं, बौद्ध धर्म की ओर अग्रसर हो रहे हैं?
नहीं, देखिए, सबसे पहली बात मैं आपको स्पष्ट बताना चाहता हूँ कि धर्म एक ही होता है, मानवता। और जहाँ तक वैचारिक समृद्धि और वैचारिक संपदा का प्रश्न है, उस युगातीत व्यवस्था, प्रवृत्ति और मानसिकता को पहचान कर प्रतिकूलता से अनुकूलता का जो विचार हम देते हैं, उस अनुकूलता के विचार को उस युग का धर्म कहा जाता है। आज आवश्यकता यह है कि जिस परंपरा को या फिर जिस जिस प्रक्रिया को हम अनुसरण करते हुए आए हैं, अगर युगातीत व्यवस्था और प्रवृत्ति और मानसिकता के आधार पर अगर हम उसमें परिवर्तन करने में असक्षम रहते हैं या फिर बदलाव नहीं ला सकते हैं बदलाव नहीं ला सकते हैं तो फिर हम, हम हमारा यानी हमारा सार्थकता क्या है, हमारी सार्थकता क्या है? मेरा बहुत स्पष्ट मत है, मैं किसी मान सम्मान का भूखा नहीं हूँ। मुझे मैं राष्ट्र सेवा के लिए मैं किसी भी चीज़ पे आहत नहीं होता हूँ या किसी आमंत्रण का आमंत्रण के लिए मुझे इतना अहंकार नहीं है कि मैं इस किसी आमंत्रण के लिए इस तरीके के मैं प्रयोग करूँ। मेरा व्यथा, मैं अभी महाराष्ट्र से आया हूँ, मैंने जिस तरीके से किसानों की आत्महत्या का प्रश्न देखा है, जिस तरीके से अगर स्वतंत्रता मिलने के सत्तर वर्ष बाद भी राज सत्ता का और सरकार व्यवस्था का भारतीय समाज से प्रभाव हटकर जिस तरीके से बाजार व्यवस्था का भारतीय समाज पे प्रभाव आया है और जिनके पास में मात्र संसाधन है पर देने के लिए विचार नहीं है और देने के लिए विचार नहीं है और जिनके पास में विचार है पर देने के लिए पहुंचाने के लिए संसाधन नहीं है, ऐसी दो विचारधाराओं के बीच में आज समाज फंसा हुआ है। और सबसे बड़ी बात क्या हो चुकी है कि जो हिंदू धर्म की अगर हम बात करें तो हिंदू धर्म में गॉडमैनशिप ने जो सेंटशिप है उसको खा लिया है। ये सो कॉल्ड जो गॉडमैनशिप है, ये गॉडमैनशिप के जो सिंहासन वाली व्यवस्था है, या फिर प्रश्न एक है कि एक तरफ हम देख रहे हैं कि आठ आठ दिन किसानों के परिवार में खाने के लिए मुद्दा प्रदेश का नहीं है, मैं तो अब संपूर्ण राष्ट्र की बात करता हूँ, मैं ना महाराष्ट्र को अलग नहीं समझता, मध्य प्रदेश को अलग नहीं समझता, मेरे लिए तो संपूर्ण राष्ट्र एक है। एक तरफ हमारे यहाँ पर खाने के लिए आठ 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 दिन के लिए किसानों के पास में पैसा नहीं है, बीज खरीदने के लिए पैसा नहीं है, आज दस रुपये सैकड़ा ब्याज पे पैसा लेकर और आत्महत्या के दौर चल रहे हैं। जिस तरीके से आज भी हमारी छोटी छोटी बहनों को देवदासी बनाया जाता है, माछड़ा समाज जैसी प्रथाओं का आज भी हम उन्मूलन नहीं कर सके, डायन बनाकर हमारी माता बहनों को जिस तरीके से मारा जाता है, जिस तरीके से अंधविश्वास, आडंबर, कुरीतियां, रूढ़ियां वो जो हमारे को मानसिक गुलामिकता की तरफ धकेलती है, आज भी आत्मिक परातंत्रता बनाती है, उसके लिए हम कुछ कार्य नहीं कर रहे हैं।
और हम का कार्य किसके लिए कर रहे हैं कि हम हम उसके लिए हम सारा वो खर्चा उस पर कर रहे हैं कि भाई कौन को किसने कितने पैसों से लाया जा सकता है। मेरा मेरा स्पष्ट मत है कि जिसको अगर धर्म का रक्षण करना है खुद आएगा और अपने स्वयं के स्वयं के इससे आना चाहिए, अपने स्वयं के स्वयं के संसाधनों का उपयोग करना चाहिए। क्या दान, हिंदू धर्म में क्या दान की कमी होती है? इसलिए मैंने ये बताया कि जो कार्य करने वाला है वो अपेक्षित होता है, उसको नोटिस नहीं किया जाता। जब मैं एक किसान परिवार से आके बारह लाख स्कॉलरशिप्स दे सकता हूँ, अगर इक्कीस लाख प्लांटेशंस बना सक कर सकते हैं, अगर हजार के लगभग तालाब बना सकते हैं, तो मेरे को आप स्पष्ट बताइए, हजार पारधी समाज के बच्चों के साथ में आज हमने स्कूल डाला है, तो जब हम ये सारी व्यवस्थाओं को खड़ा कर सकते हैं तो बाकी <clears throat> बाकी तो इतना हमारे देश में इतना व्यापकता है, इस व्यापकता को इस व्यापकता को हम समग्रता में क्यों नहीं परिवर्तित करते हैं? तो ये मेरा मेरा एक शोभ है, मेरा मेरा स्पष्ट मत है कि मंदिरों से लेकर हर जगह पर जो वी I P segments है वो खत्म होना चाहिए। जो पहले आएगा भगवान का सुपात्र है, भगवान की जो इच्छा होगी उसको पहले दर्शन देगा। आज हमारे टिकटों से आप पैसे जो है पहले दर्शन प्राप्त कर रहे हैं। जो धर्म सज्जनों के संरक्षण के लिए निर्माण हुआ था, अगर वो धर्म सज्जनों के संरक्षण के लिए काम में नहीं आ रहा हो और अगर वो कुछ लोग अपना नाम स्वच्छ करने के लिए उसके उपयोग में आता हो, तो फिर ऐसे धर्म के प्रति विचार करना आवश्यक हो गया। या तो हम इसमें सुधार लाएं, और अगर हम पात्र नहीं है अगर हम पात्र नहीं है तो फिर हम इस धर्म में रहने के योग्य भी नहीं है, क्योंकि हम कहीं ना कहीं पर लोगों के आस्था का एक प्रश्न हमारे ऊपर है। तो मेरी व्यथा या मेरा आ, मेरा मेरा जो दुख है वो किसी Bhaiyyu Maharaj इंडिविजुअल के लिए नहीं है, वो समग्र आने वाली पीढ़ी को किस तरीके से हम एक बाजारवादी मानसिकता से निकालकर किस तरीके से मूल्याधिष्ठ नीति नीतिपूर्ण राष्ट्रभक्ति के साथ में किस तरीके से हम अच्छे कार्य को अंजाम दे सके। इसलिए मैंने कोड किया कि जब मैं सामाजिक काम करता हूं तो मेरे अनुभव इस तरीके से आ रहे हैं कि, कि आज डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर ने जब सामाजिक काम किए थे तो उनको क्या अनुभव आए होंगे, ये मैं आज समझ रहा हूं क्या। इसलिए मेरे लिए भी पर्याय खुले हैं, क्योंकि अगर मैं धर्म में स्वीकार नहीं, अगर सुधार कर सकता हूं तो जहां पर मेरे को जिस तरीके का सहयोग मिलेगा, जहां पर मैं अपेक्षित महसूस नहीं करूंगा, जहां पर मेरे को इस वर्ग के लिए जो अभी तक प्रवाह में नहीं आ सका है, जिसको न्याय नहीं मिल सका है, उसके लिए जो लोगों तक मेरे साथ में खड़े रहेंगे वो मेरे लिए धर्म रहेगा। मेरा बहुत स्पष्ट मानना कहना है। मैंने बुद्धिज्म को कोड किया था, बुद्धिज्म को देखिए आपको मैं बहुत स्पष्ट बता रहा हूं, मैंने बुद्धिज्म को कोड किया था, पर मैं फिर भी स्पष्ट बोलता हूं कि मेरे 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 लिए आज भी आडंबर, कुरीतियां जो किसानों को, जो माता बहनों को, जो समाज को गुलामी के जंजीरों में धकलती है, उसके विरोध में मेरा ये आज भी मत है, कल भी था और रहेगा, और इसी की लड़ाई मुझे लड़ना है।
इसमें अकाउंटेबिलिटी किसकी बनती है?
ये।
जिस तरीके से आप आहत हैं, जिस तरीके से आप जिस पर आप उपेक्षा या नेग्लिजेंसी कहा जाए, इसमें अकाउंटेबिलिटी किसकी बनती है? कौन इस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है? क्योंकि आप मानव कल्याण आपका मेन एजेंडा है।
देखिए, मेरा एक बहुत स्पष्ट है कि मान सम्मान ना हो, हम लोग संतों को, अगर आप खुद को संत कहलाते हैं या फिर आप गुरु कहलाते हैं तो आपको मान अपमान का विचार नहीं करना चाहिए, पहली बात तो ये है। और आपको कोई आमंत्रण के लिए कोई आहत वाहत होने जैसी कोई आवश्यकता नहीं है। जिसको परमात्मा ने अपने आमंत्रण से यहाँ पहुँचाया हो तो उसको आमंत्रण के ऊपर आहत होने वाली बात नहीं है। बात है टोटल सिस्टम को बदलने की, और मैं एक टोटल सिस्टम पर जो हमारी व्यवस्था है हिंदू धर्म की, उस व्यवस्था के प्रति मेरे अंदर एक क्षोभ है और उसमें मैं बदलाव चाहता हूँ। बस ये मेरा स्पष्ट मत है।
किस प्रकार का बदलाव चाहते हैं आप?
बिल्कुल मैं ये चाहता हूँ कि सिंहासनों से उठकर अब संत लोग भी जो है आसन पर बैठना चालू करें।
अच्छा, ये जो इंदौर में जो कार्यक्रम हुआ, इस कार्यक्रम में मानव कल्याण तमाम प्रकार के विषय रखे गए थे, आप चूँकि मौजूद नहीं रहे कार्यक्रम में, ये विषय सिंहस्थ को लेकर कितने मौजूद है? मेरा सब्जेक्ट ये है कि ये सिंहस्थ का वैचारिक महाकुंभ इसको नाम दिया गया था, इसको किस रूप में देखते हैं आप?
देखिए, इवेंट और ब्रांडिंग के रूप में और इमेज बिल्डिंग के रूप में देखेंगे तो वो एक वापस एक उसका एक एंगल अलग आता है। पर अगर उसको आप नेशनल इंटीग्रिटी के हिसाब से अगर आप देखते हैं तो उसके प्रमोशंस में जब तक मैं फिर मानता हूं कि बांछड़ा समाज के वहां पर का प्रतिनिधित्व वहां नहीं दिखता, उन कैदियों का जो मंदिर के पुजारी बन चुके हैं उनका प्रतिनिधित्व सिंहस्थ में नहीं दिखता, या फिर H I V H I V बाधित लोगों को सम्मान की दृष्टि से या फिर देवदासी प्रथा से मुक्त, जिस तरीके से आज बहन गीता पाकिस्तान से आकर प्रसन्न महसूस कर रही है, खुली हवा में एक अपने राष्ट्र में आनंद महसूस कर रही है, उस तरह से मेरी देवदासी बहनें जिस दिन आनंद महसूस करने लगेगी, मुझे लगता है कि हिंदू धर्म सार्थक हो।
मेरा एक स्पष्ट सवाल आपसे, मैं स्पष्ट जवाब आपसे एक्सपेक्ट करता हूँ। ये कोई रणनीति का हिस्सा था, कोई साजिश थी, या आपको बुलाया गया?
देखिए, जाकी जासी भावना वो वो देखेगा, मेरे को बुलाया नहीं बुलाया, रणनीति का हिस्सा रहा नहीं रहा, पर मेरे लिए बहुत एक एजेंडा बहुत स्पष्ट है कि मेरे को जो मेरी मन की व्यथा है वो इसने एक सुई का काम कर दिया है जो फूट कर बाहर आ गई है।
क्यों आपके व्यथित थे पुराने समय से इस बार इन व्यवस्थाओं को लेकर व्यथित रहे जो आपने कहा, किस प्रकार से?
बिल्कुल रहा हूं रहा हूं कि जिस तरीके से ये जो बाजारवादी मानसिकता है, कौन सा परमात्मा ने इस पृथ्वी पर जन्म लिया तो सामान्य इंसानों की तरह रहा, सामान्य इंसानों के बीच में रहा, अपने विचारों से समाज में बदलाव लेके आया।
जी अच्छा, माना जा रहा है ये आयोजन पूरा संघ का था, आर एस एस का, तो आपके आर एस एस से बहुत क्लोज ताल्लुकात है, मोहन भागवत आपके चेले हैं एक रूप में देखा जाए तो, इसको आपको लग रहा है कि मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आर एस एस की भी है कि आपको इसमें नजरअंदाज किया गया?
देखिए, मॉरलिटी की जब अपन बात करते हैं तो रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटेबिलिटी में आई जाती है, तो ये तो अब उनने उनने सोचना चाहिए।
जी, आपको लगता है?
हाँ, अपने अपने तरीके से अपने चिंतन सबने करना चाहिए। जैसे।